एक बच्चा स्वयं देखकर पानी की वाष्पीकरण के बारे में जान सकता है। आप उन्हें एक प्लेट में थोड़ा पानी डालकर धूप में बाहर रखने में मदद कर सकते हैं। बाद में वे प्लेट की जांच कर सकते हैं और देख सकते हैं कि पानी नहीं है। आप बात कर सकते हैं कि पानी कहाँ गया। आप कह सकते हैं, जब पानी सूख गया तो वह हवा में चला गया। इसे वाष्पीकरण कहा जाता है। फिर पानी आकाश में ऊपर जा सकता है और बादल का हिस्सा बन सकता है। यह गतिविधि एक बच्चे को वाष्पीकरण समझने में मदद करती है।